नमस्कार दोस्तों, मैंने पहले भी Innovate Now के माध्यम से इस बात को रखा है कि कैसे एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज से जुड़े हुए लोग, ख़ास तौर पर Senior IAS अधिकारी, इस देश को बदलने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दे रहे हैं, महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। एक ऐसी ही शख्सियत हैं दीपक सिंह जी, जिनके बारे में आपने कई बार सुना होगा, मुझे भी उनका इंटरव्यू पहले भी करने का सौभाग्य मिला है, लेकिन आज एक महत्वपूर्ण मौका है। हम बात करने वाले हैं सागर की। मध्य प्रदेश के सागर से निजी तौर पर मेरा भी जुड़ाव रहा है, लेकिन सागर के साथ में कई चुनौतियां भी हैं। दीपक सिंह जी का गहरा अनुभव है कि उन्होंने इनोवेटर्स, स्टार्टअप्स को या स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट्स में कई युवाओं को मौके दिए हैं। क्या ऐसी कुछ संभावनाएं बुंदेलखंड के इस सबसे महत्वपूर्ण इलाके में भी देखने को मिलती है? इस पर बातचीत करने के लिए दीपक सिंह जी मेरे साथ मौजूद हैं। सर, सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका। बहुत सीधा सीधा सवाल, सागर में आप, क्योंकि आप धार, इंदौर, भोपाल और मध्य प्रदेश के तमाम बड़े शहरों को बहुत नज़दीक से देख चुके हैं, सागर में किस तरह की संभावनाएं आप युवाओं के लिए रोजगार के लिहाज से देखते हैं?
सागर ज़िले में आ, दो प्रकार की चीज़ें हैं। एक तो सागर जिला मुख्यालय स्मार्ट सिटी मिशन में है। तो एक काम तो हम ये कर रहे हैं कि सागर शहर में हम एक इंक्यूबेशन सेंटर डेवलप कर रहे हैं। ये इंक्यूबेशन सेंटर ऐसा होगा कि जो बच्चे इंजीनियरिंग कॉलेज या मेडिकल कॉलेज या सागर यूनिवर्सिटी से पढ़ के बाहर निकल रहे हैं, वो कोई अपना स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं, तो उनके लिए एक वो ऐसा सेंटर होगा जो उन्हें टेक्निकल गाइडेंस देगा। उनको अगर कंपनी बनानी है, किसी चीज़ का पेटेंट कराना है, उन सारे चीज़ों में सहयोग तो करेगा ही, साथ ही वहाँ पर एक ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करके हम देना चाहते हैं जहाँ युवा आएँ, जिस भी क्षेत्र में वो काम करना चाहते हैं, कोई इनोवेशन करना चाहते हैं, उनको सारी हम सुविधाएँ वहाँ पर जुटा कर दें और उनका मार्गदर्शन भी करें। दूसरा हमारा एरिया है जो ग्रामीण क्षेत्र का है। ग्रामीण क्षेत्र में हम जो काम कर रहे हैं उसमें आ, हमारा जो मेन फोकस है वो है आ, युवा जो महिलाएं हैं और उन्हें हम स्व सहायता समूह के माध्यम से आ, बहुत सारी गतिविधियों में जोड़ रहे हैं, जिसमें डेयरी है, पोल्ट्री है, कपड़ों की सिलाई है। और इसके लिए ना हम सिर्फ सेंटर डेवलप कर रहे हैं बल्कि उनके स्किल डेवलपमेंट के लिए भी हम बहुत सारे प्रोग्राम कर रहे हैं। और उसके साथ ही उनके जो उत्पाद हैं उसका कैसे बेहतर मार्केट लिंकेज हम डेवलप कर पाएँ, उसके लिए भी हम उन्हें सहयोग कर रहे हैं।
आ, सर, आपने ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात कही, सेल्फ हेल्प ग्रुप हो या जैसे आपने डेयरी प्रोडक्ट्स के बारे में बात की है, कोरोना संक्रमण काल के बाद जो Aatmnirbhar Bharat के लिए सहायता राशि रखी गई उसमें पच्चीस हज़ार करोड़ लगभग मोटे मोटे तौर पर कहें तो वो डेयरी प्रोडक्ट्स या कृषि से जुड़ी हुई चीज़ों के लिए रखे गए हैं। और हम जानते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी किस तरीके से Aatmnirbhar Bharat के लिए काम कर रहे हैं। ये एक ऐसी जगह है सागर जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं कि आपसे भी बातचीत में जानकारी मिली कि बड़ी तादाद में यहाँ गेहूं का उत्पादन हुआ, जिसकी खरीद भी हुई है। तो किस किसानों के लिहाज से और डेयरी प्रोडक्ट के लिहाज से कितनी इंपॉर्टेंट जगह है और क्या संभावनाएं यंगस्टर्स के लिए हो सकती हैं, क्योंकि वो परंपरागत चीज़ों को छोड़कर अब सर्विसेज के लिए शहरों की तरफ रुख करते हैं, लेकिन संभावनाएं उनको यहीं पर मिल सकती हैं। मैं चाहूँगा उस पर ज़रा सा आप रोशनी डालें।
आ, सागर ज़िले में मुख्य रूप से कृषि का उत्पादन बहुत बड़े पैमाने पर होता है और मैं आपको बताना चाहूँगा कि विगत जो हमारा रबी का सीज़न था, लगभग 900 करोड़ रुपए की गेहूं की यहाँ पर खरीदी हुई। अगर मैं डेयरी की बात करूँ तो हमारे एक ट्राइबल बाहुल्य विकास खंड है देवरी और केसली, वहाँ महिला स्व सहायता समूहों ने दुग्ध उत्पादन के लिए गाय और भैंस का पालन किया और दूध कलेक्शन के साथ साथ उसको प्रोसेसिंग यूनिट भी बनाकर उन्होंने पैकेज्ड मिल्क, मट्ठा, दही, पनीर, इन सब चीज़ों की भी मार्केटिंग शुरू करी और लगभग पच्चीस हज़ार महिलाएँ उससे आज जुड़ी हुई हैं। तो निश्चित रूप से एक ये ऐसा क्षेत्र है जिसमें और भी बेहतर करने की संभावनाएँ जुड़ी हुई हैं। दूसरी तरफ अगर मैं एग्रीकल्चर प्रोडक्ट की बात करूँ तो उसमें वैल्यू एडिशन के लिए प्रोसेसिंग यूनिट्स की ज़रूरतें हैं और इसके लिए हम एक तरफ तो जो छोटी प्रोसेसिंग यूनिट्स हैं उनको सपोर्ट दे रहे हैं, वहीं दूसरी ओर हमने इंडस्ट्रियल एरिया भी कुछ इस तरह के डेवलप किए हैं जहां एक इंफ्रास्ट्रक्चर हम दे सकें और अगर कोई व्यक्ति अपने वहाँ प्रोसेसिंग यूनिट लगा लगाना चाहते हैं तो उनको भी हम वहाँ पर सभी प्रकार की सुविधाएं देके उनको सहयोग कर सकें।
आप अभी मुझे मध्य प्रदेश में तो छोटी प्रोसेसिंग यूनिट्स देखने का मौका नहीं मिल पाया, लेकिन हाल ही में उत्तराखंड सरकार के मैंने कुछ प्रयास देखे हैं। बहुत ही ग्रामीण अंचलों में, पहाड़ों में जब आप जाएंगे तो वहाँ पर बहुत छोटी छोटी <clears throat> प्रोसेसिंग यूनिट्स हैं। इन प्रोसेसिंग यूनिट्स के ज़रिए करीब बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन तीन चार सौ लीटर जो डेयरी प्रोडक्ट होता है उससे मावा, दही, घी, दूध ऑफ कोर्स ये सारे प्रोडक्ट बनाए जा रहे हैं और बड़ा मार्केट है। ये प्रोसेसिंग यूनिट में आप या सरकार किस तरीके से मदद कर रही है, जो युवा आपको सुनेंगे वो किस तरीके से मदद ले सकते हैं या कैसे इस काम के लिए आगे बढ़ सकते हैं और अपना स्टार्टअप डाल सकते हैं?
हमारा जो ग्रामीण आजीविका का जो पूरा प्रोग्राम है उसमें हर विकास खंड में एक वहाँ पर फैसिलिटेशन के लिए एक, एक टीम होती है। वो टीम इस तरह के जो युवा महिलाएँ हैं उनका चयन करती है, उनके सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बनाती है। उसके बाद उनको ट्रेनिंग दिया जाता है और काम की शुरुआत के लिए हम उनको कुछ रिवॉल्विंग फ़ंड देते हैं और जैसे ही वो काम शुरू करते हैं तो फिर हम उनके बैंक लिंकेज भी करते हैं। और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें मार्केटिंग के लिए हम उतना ही सपोर्ट करते हैं कि वो मार्केट फोर्सेस के साथ भी कंपटीशन कर पाएँ। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि सागर ज़िले में जो दुग्ध उत्पादन में महिला स्व सहायता समूह लगे हैं, उन्होंने एक अपना ब्रांड देवश्री के नाम से भी डेवलप कर लिया है और वो बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। वो शुरुआत में एक विकास खंड में था जिसको कि हमने चार विकास खंडों में अभी फैला लिया है और हमारा प्रयास ये है कि हम उसको सभी ग्यारह विकास खंडों में उसके काम को फैला पाएँ।
एक और बड़ी चैलेंज मैंने देखा है कि बहुत ही ग्रामीण इलाका है, अशिक्षा एक चुनौती हमेशा ग्रामीण इलाकों के लिए रही है। आपकी योजनाओं की जानकारी इन लोगों तक कैसे पहुंचती है या आप कैसे पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं इन लोगों?
दरअसल में हमारे पास जो अभी पंचायत राज इंस्टीट्यूशंस हैं, पंचायत राज संस्थाएँ हैं, उनके जो प्रतिनिधि हैं वो हमारे ब्रांड एम्बेसडर होते हैं शासन की योजनाओं को गांव स्तर पर ले जाने के लिए। और हम जब भी कोई योजना क्रियान्वित करते हैं तो हमारा पूरा फोकस इस बात पर रहता है कि जो पंचायत राज के प्रतिनिधि हैं, ग्राम सभाएं हैं, ग्राम पंचायत हैं, वहाँ इन योजनाओं के बारे में बातचीत हो और जिनको भी हम लाभान्वित करें शासन की किसी भी योजनाओं से, उनके अप्रूवल्स भी ग्राम पंचायत और जनपद पंचायत स्तर की जो कमेटीज़ हैं उनमें हों। तो ये एक ऐसा तरीका है जिसमें कि हम शासन की योजनाओं को नीचे तक पहुंचाने में सफल हो पाते हैं। और वहीं दूसरी ओर जो वास्तव में पात्र लोग हैं वो शासन की योजनाओं का लाभ ले पाएँ, हम ये भी इसके माध्यम से सुनिश्चित कर पाते हैं।
जो इनोवेटर्स और स्टार्टअप ऑलरेडी अपने आप को स्टैंड कर चुके हैं या देश में मैंने कई ऐसे स्टार्टअप्स को को भी कवर किया है जो नॉर्थ ईस्ट में बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, जम्मू में बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, पहाड़ों में बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। अगर ऐसे स्टार्टअप्स आपको सुन रहे हैं, वो किस तरीके से यहाँ पर आकर एक्सप्लोर कर सकते हैं, कैसे स्व सहायता समूह या दूसरी योजनाओं का लाभ उठा सकते हैं और कैसे आपको भी थोड़ा सपोर्ट कर सकते हैं कि आप अपनी योजनाओं को लेकर आम जन लोगों आम लोगों तक जाएं और उनके लिए रोजगार के अवसर पैदा करें।
आ, मैं बताना चाहूँगा कि जो सागर स्मार्ट सिटी के द्वारा इंक्यूबेशन सेंटर तैयार किया जा रहा है वो 2021 में काम करने लग जाएगा। तो ऐसे युवा जो कि स्वयं का अपना कुछ स्वरोजगार स्थापित करना चाहते हैं उनको स्मार्ट सिटी सागर में संपर्क करना चाहिए और हम उन्हें सभी प्रकार के सुविधाएं, ट्रेनिंग्स, फाइनेंस के लिए लिंकेजेस, जो भी वो प्रोडक्ट अपना बनाना चाहें या कुछ इनोवेट करना चाहें उसके लिए मदद करेंगे। वहीं दूसरी ओर मैं ये भी बताना चाहूँगा कि सागर ज़िले में खुरई क्षेत्र में कृषि उपकरण बनाने की काफ़ी यूनिट्स हैं और हमने उनको इस के लिए भी चिन्हित किया है कि हम उनके लिए और बेहतर मार्केट लिंकेज बना सकें और साथ ही अगर वहाँ एक्सपोर्ट्स की संभावनाएँ हैं तो उसके लिए भी सरकार ने सागर ज़िले में खुरई क्षेत्र को चिन्हित किया है। तो मैं समझता हूँ आने वाले समय में जो खुरई के कृषि उपकरण हैं वो देश के बाहर भी जा बिकने के लिए जा सकेंगे।
आपने डेयरी प्रोडक्ट्स के बारे में बात की, कृषि उपकरणों की बात की। मैं चाहूँगा छोटा सा कमेंट आप फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स या स्मॉल फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स किस तरह से लग सकती हैं। मैं देख रहा हूँ कि कई इनोवेशंस को एनकरेज किया जा रहा है जिसमें फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स में चाहे सोलर ड्रायर्स हों या पैकेज्ड फूड किस तरीके से यहीं पर आप सॉस भी बना सकते हैं या फूड पैकेजिंग कर सकते हैं, इन चीज़ों पर बड़ा काम देश के दूसरे हिस्सों में किया जा रहा है। सागर या इससे मिलती जुलती जगहों में कैसे प्रयास हो सकते हैं, एक प्रशासनिक अधिकारी के तौर पर आप किस नज़रिए से ये समझाना चाहेंगे?
सागर ज़िले में जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है वो मुख्य रूप से गेहूँ और चने का उत्पादन यहाँ बहुत बड़ी मात्रा में होता है और खुरई क्षेत्र का गेहूँ काफ़ी फेमस है और वो अपने नाम से ही बिकता है। मैं समझता हूँ कि गेहूँ और चना ये दो क्षेत्र ऐसे हैं जिसमें कि हम प्रोसेसिंग यूनिट्स को हम बढ़ावा दे सकते हैं। यद्यपि कुछ लोग ऑलरेडी इस काम को कर रहे हैं, बट एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के प्रोसेसिंग यूनिट्स एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें अभी काम करने की संभावनाएँ हैं और इसमें हम एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री दोनों डिपार्टमेंट के सहयोग से इसको आगे बढ़ाने के लिए काम करेंगे।
एक और बहुत महत्वपूर्ण सेक्टर है जो बुंदेलखंड के लिए बहुत बड़ी चुनौती है और वो है पानी। चाहे वो ड्रिंकिंग वाटर हो या एग्रीकल्चर यूज़ के लिए पानी हो, हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ी चुनौती सागर के लिए और पूरे बुंदेलखंड के लिए, लेकिन क्योंकि सागर में हम बात कर रहे हैं तो इस लिहाज से ज़रा बताएं कि क्या काम आप कर रहे हैं या क्या ऐसी चीज़ें हैं जो हो सकती हैं यहाँ पर।
वास्तव में बुंदेलखंड वाटर मैनेजमेंट के क्षेत्र में एक चुनौती का सामना करता रहा है और मैं आपको बहुत ही खुशी से अवगत कराना चाहूँगा कि भारत सरकार के जल शक्ति मंत्रालय ने सागर ज़िले को जल प्रबंधन के क्षेत्र में नेशनल लेवल के थर्ड अवार्ड से अभी सम्मानित किया है। इसके साथ ही हमारा रहली क्षेत्र के एक गांव को best practices in water management का भी एक राष्ट्रीय स्तर का पुरस्कार मिला है। हम लोग जहां एक और पंचायत और ग्रामीण विकास विभाग की जो हमारी वाटर शेड की स्कीम्स हैं या नरेगा की स्कीम्स हैं, उसमें हम छोटे स्तर पे किस तरह से हम वाटर स्ट्रक्चर्स छोटे बना सकें, स्टॉप डैम, खेत तालाब, कंटूर ट्रेंचेस, उसका काम कर रहे हैं। वहीं दूसरी ओर जो हमारा वाटर रिसोर्स डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है, उसके माध्यम से भी बहुत सारी सिंचाई योजनाएँ बन रही हैं और सिंचाई योजनाओं में जो एक चुनौती रहती है भूमि का अर्जन और जो प्रभावित लोग हैं, विस्थापित हैं, उनके पुनर्वास की कार्रवाई, उसमें भी राजस्व विभाग और जो जल संसाधन विभाग है वो अच्छे समन्वय से काम कर रहे हैं। और जो आने वाली यहाँ पर स्कीम्स हैं जल संसाधन की, मैं ऐसा समझता हूँ कि आने वाले समय में यहाँ पर सिंचाई का काफ़ी बड़ा क्षेत्र इन तालाबों के माध्यम से बढ़ेगा और जो हम छोटे काम कर रहे हैं उससे हमारा वाटर लेवल भी बेहतर होगा।
आ, मैं दर्शकों को ये बताना चाहूँगा कि दीपक सिंह जी एक ऐसे कलेक्टर, डीएम या एक ऐसे प्रशासनिक अधिकारी रहे हैं जो बहुत सौभाग्यशाली हैं इस लिहाज से कि उन्हें ऐतिहासिक धरोहरों के बीच में रहने का बड़ा मौका मिला है, चाहे वो बुरहानपुर जैसा शहर हो, चाहे धार हो, और उसके बाद में सागर, यहाँ भी कुछ ऐतिहासिक महत्व की जगह हैं। मैं मैं जानता हूँ कि आपने बुरहानपुर धार में काफ़ी काम किया है ऐतिहासिक धरोहरों के लिए, उनको संजो के डॉक्यूमेंटेशन भी किया है। सागर के लिए कोई ऐसा प्रयास करने वाले हैं, क्योंकि सागर या इसके आसपास इस तरह की कई संभावनाएं हैं।
आ, सागर ज़िले में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के कुछ प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट हैं और विशेष रूप से मैं उल्लेख करना चाहूँगा ऐरन का। ऐरन वो स्थान है जहाँ पर इतिहास के दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो वो शिलालेख प्राप्त हुआ जिससे ये पता चलता है कि गुप्त काल में भी भारत में सती प्रथा थी। इसके अलावा वहाँ पर जो विष्णु जी की वराह अवतार की मूर्ति है, चतुर्भुज आकार की मूर्ति है, नरसिंह अवतार है, वामन अवतार है, तो उससे पता लगता है कि किसी समय ऐरन एक बहुत ही समृद्ध शहर रहा है। और सागर के लिए ये सौभाग्य की बात है कि माननीय केंद्रीय संस्कृति मंत्री भी, उनका भी लोकसभा क्षेत्र सागर ज़िले में है और उन्होंने इस बात के लिए चर्चा की है कि ऐरन में और भी खुदाई भारतीय पुरातत्व विभाग द्वारा की जाएगी ताकि गुप्त काल के कुछ इस तरह के धरोहर को हम चिन्हित कर सकें और उसे लोगों को देखने के लिए उपलब्ध करा सकें। तो मैं ऐसा समझता हूँ कि सागर में ऐरन एक ऐसी जगह है जो पुरातत्व के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और पर वहाँ पर अभी काफ़ी काम करने की ज़रूरत है। तो मैं समझता हूँ कि आने वाले समय में पर्यटकों के लिए एक नया क्षेत्र वो उपलब्ध रहेगा जिसको वो देख पाएंगे।
तो अंत में आपसे ये ज़रूर जानना चाहूँगा कि कौन से वो क्षेत्र हैं जिन पर पहले आपका ध्यान जा रहा है? आप स्टार्टअप इनोवेशन पर काम कर रहे हैं, रोज़गार को बढ़ावा देने पर काम कर रहे हैं, नो डाउट आप सारी चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं, साथ ही साथ कोरोना संक्रमण काल हो या प्रशासनिक व्यवस्थाएं हैं, इनको भी देखना आपका काम है। लेकिन क्योंकि आप, आप कुछ कामों में बहुत निजी तौर पर इन्वॉल्व भी रहते हैं, चाहे वो युवाओं की बात हो, इनोवेशन की बात हो, तो किन चीज़ों पर पहला फोकस है आपका, ये ज़रा चलते चलते दर्शकों को बताएं।
आ, सागर शहर स्मार्ट सिटी मिशन में शामिल रहा है और चूँकि ये लास्ट स्टेज में शामिल हुआ था तो यहाँ पर स्मार्ट सिटी के बहुत सारे काम अभी ऐसे हैं जिन्हें हमें शुरू करना है। तो हमारा पहला फोकस तो है सागर शहर को एक स्मार्ट सिटी, बेहतर शहर के रूप में डेवलप करना। यहाँ सागर की जो लेक है, यहाँ की झील है, उसके रिजनरेशन के लिए हमने करीब सौ करोड़ का प्रोजेक्ट स्वीकृत किया है। इसके साथ ही सागर शहर की सड़कों के लिए लगभग सिक्सटी करोड़ हमने स्वीकृत किए हैं स्मार्ट रोड्स के लिए। यहाँ पर जो ट्रैफिक मैनेजमेंट के लिए हमने काफ़ी सर्वेलेंस कैमरे और चौराहों का विकास भी किया है। और आने वाले समय में हमारी ऐसी अपेक्षा है कि सागर शहर को हम स्मार्ट सिटी के रूप में एक बेहतर ढंग से यहाँ पर डेवलपमेंट कर सकें और लोगों को एक अच्छा स्वच्छ और हरियाली युक्त शहर यहाँ पर काम के माध्यम से उपलब्ध करा सकें।
आप तो स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के लिए अवार्ड से नवाजे भी गए हैं भोपाल में जब आप ये जिम्मेदारी संभाल रहे थे।
जी, निश्चित रूप से।
तो मुझे उम्मीद है कि सागर के लिए भी इस तरीके, क्योंकि सागर में तो संभावनाएं चुनौतियाँ ज़्यादा हैं, आपदा में अवसर प्रधानमंत्री मोदी भी कहते हैं, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ अवसर भी आपको ज़्यादा मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। चलते चलते कुछ कहना चाह रहे हो तो आप दर्शकों से कहें।
जी। जी, बस मैं दर्शकों को धन्यवाद दूंगा। और सागर की जो एक बुंदेलखंड के नाम से लोगों में ऐसी अपेक्षा रहती है कि ये काफ़ी ऐसा क्षेत्र है जो सूखा है या जहाँ पर पिछड़ा हुआ है, तो मैं उनके जानकारी के लिए ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि हमारे यहाँ जो नौरादेही अभ्यारण्य है, वहाँ इस बात की तैयारी चल रही है कि जो चीता लाया जाना है अफ्रीका से, उसको लाया जाए और उसके लिए वन विभाग और जिला प्रशासन बहुत मेहनत से काम कर रहा है।
पिछड़ा हुआ है बहुत। हम्म, हम्म।
और अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा, भारत सरकार और राज्य सरकार की अनुमति हुई, तो बहुत जल्दी नौरादेही अभ्यारण्य एक ऐसे नेशनल पार्क के रूप में विकसित होगा जहां आप टाइगर के साथ चीता भी देख पाएंगे।
एरन है, नौरादेही है, इनोवेशन स्टार्टअप्स है, सेल्फ हेल्प ग्रुप है। नहीं, अभी इस इंटरव्यू में मुझे ये समझ में आया कि सिर्फ सागर में देखा जाए तो भी असीम संभावनाएं निकाली जा सकती हैं, बशर्ते आपके अंदर काम करने का वो जज्बा होना चाहिए। ये जज्बा आप दिखा रहे हैं, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस बातचीत के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
तमाम दर्शकों का बहुत शुक्रिया इस कार्यक्रम को देखने के लिए, हमारे साथ बने रहने के लिए।